किसान भाइयों नमस्कार। आज हम पहुँचे हैं श्री गंगानगर ज़िले के गांव देईदासपुरा में। किसान भाई जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ खजूर की खेती हो रही है, तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ की जो मिट्टी है बिल्कुल रेतीली है और यहाँ आपको दूर दूर तक पानी देखने को नहीं मिलता है। तो ऐसी ज़मीन में हमारे साथ में जो किसान हैं, तो दादाजी यहाँ पे खेती कर रहे हैं और उन्होंने खजूर की जो खेती करी है, ये जो आप बाग देख रहे हैं ये राजस्थान का पहला जो खजूर का निजी बाग है, यानी कि जो किसान ने लगाया है वो पहला ही बाग है। इससे पहले यहाँ खजूर का बाग किसी ने नहीं लगाया है। ये बहुत ही राजस्थान के लिए गर्व वाली बात है और काफ़ी हर्ष की बात है कि यहाँ कुछ इस तरीके का एक्सपेरिमेंट हुआ है। तो हम पूरी इनसे बातचीत करते हैं कि यहाँ किस तरीके से ये खजूर की खेती कर रहे हैं और किस तरीके से हमारे किसान भाई खजूर की खेती कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दादाजी आपका पहले बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। और जो किसान भाई आपको सामने से देख रहे हैं उन्हें थोड़ा आप अपना परिचय बताइए।
राम राम जी। <clears throat> मेरा नाम बद्रीनारायण शर्मा, गांव देईदासपुरा, तहसील सूरतगढ़, जिला गंगानगर का रहने वाला हूँ। और ये मैंने बगीचा शुरू में 2009 में 24 जुलाई 2009 का ये शुरू मैंने किया था, स्थापना दिवस है इसका। और यहाँ 1360 पेड़ लगे हुए हैं और जिसमें बरई, खुनेजी, खलास और मेडजूल ये चार किस्में टिश्यू कल्चर की लगी हुई हैं और 150 पेड़ बीजू लगे हैं, गुठली से जो तैयार किए वो मेरे तैयार किए हुए हैं। और ये जो है इसके लिए मरुभूमि चाहिए और कम वर्षा वाला इलाका जुलाई और अगस्त में कम वर्षा या वर्षा रहित होना चाहिए, होनी चाहिए, जो यहाँ उपयुक्त है। टेम्परेचर यहाँ 50 डिग्री ऊपर में जाता है, इसके लिए टेम्परेचर जो है 50 डिग्री ऊपर, पचपन डिग्री ऊपर में सहन करने की क्षमता है और माइनस पाँच तक कोई नुकसान नहीं होता है। और आयु इसकी जो 80 से 100 साल है और हाइट जो है इसकी 80 से 100 फुट। मुख्य खुराक इसकी पोटास है, जो इस भूमि में मुख्य तत्व है। सोलह चीज़ों में यहाँ पोटास भरपूर मात्रा में है। जालोर से लेकर रावसर तक, हनुमानगढ़ जिले से जालोर जिले तक यह तीन से चार क्विंटल पोटास प्रत्येक बीघे में, प्रत्येक हेक्टेयर में यहाँ मिलती है, जो इसकी मुख्य खुराक है।
एक चीज़ मैं पूछना चाहूँगा, जैसे आप खजूर की खेती करते हैं, लोग खजूर खाते भी हैं, तो इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं उसके बारे में थोड़ा बताइए कि लोगों के लिए किस तरीके से फ़ायदा।
हाँ, ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसमें बहुत तेरह प्रकार के पौष्टिक तत्व होते हैं और रोग रोधक शक्ति इसमें बहुत ज़्यादा होती है। इसमें तीन परसेंट फाइबर होता है, ढाई परसेंट पोटेशियम होता है, विटामिन ए बी सी अलग मात्रा में होते हैं और प्रत्येक धातु डेढ़ से दो परसेंट इसमें होता है। तथा कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा होने के कारण एक किलो ताज़ा फलों में इकतीस सौ पचास कैलोरी ऊर्जा मनुष्य को मिलती है। जैसे किन्नू में चार सौ अस्सी, केले में नौ सौ सत्तर, गेहूँ में तेईस सौ, चावल में अठारह सौ कैलोरी एक किलो वजन में होती है। इस प्रकार साढ़े छः किलो किन्नू एक किलो खजूर, सवा तीन किलो केले एक किलो खजूर, अठारह सौ ग्राम चावल एक किलो खजूर और चौदह सौ ग्राम गेहूँ एक किलो खजूर बराबर होते हैं कैलोरी के मामले में। और रोग रोध शक्ति इसमें बहुत ज़्यादा होती है। ये कैंसर रोधी फल है। अर, अरब देशों में कैंसर जो है ना के बराबर है और सारा मरुस्थल लीबिया के अंदर एक भी कैंसर रोगी नहीं है, ऐसा वैज्ञानिकों ने हमें बताया।
तो जैसे मैं जानना चाहूँगा कि आपने जो बगीचा लगाया है काफ़ी इंटीरियर जगह पे है, यहाँ आने का रास्ता भी नहीं है, जैसे हम बाइक लेके आए तो काफ़ी मुश्किल से यहाँ आए हैं। तो आपने इस ज़मीन में बगीचा तैयार करा और आप पूरे राजस्थान के लिए एक रोल मॉडल बने हैं, तो वो किस तरीके से आप इस तक पहुँचे हैं स्टेज तक कि यहाँ काफ़ी सारे किसान भाई रोज़ आते हैं और कलेक्टर वगैरह भी इस फार्म को यहाँ पे देखने के लिए आते हैं, तो वो आप थोड़ा बताइए कि कैसे आपने इसकी शुरुआत करी थी, आपके दिमाग में आइडिया किस तरीके से आया?
सन 2008 के अंदर राजस्थान सरकार, यहाँ वसुंधरा जी मुख्यमंत्री थी अपने, उन्होंने ये प्रचार करवाया अखबारों के माध्यम से और ये एक सरकार योजना ले आई कि हम 90 परसेंट सब्सिडी पर जो विदेशों से टिश्यू कल्चर के पौधे हैं वो हम सप्लाई करेंगे और किसान भाई इसका फ़ायदा उठाएँ। उसका, उसकी जानकारी लेकर के मैं गुजरात गया और गुजरात के अंदर मैं बहुत बड़े इलाके के अंदर सांतलपुर, राघनपुर, भचाऊ, समख्याली, अंजार, भुज, मुंद्रा, मांडवी, नखत्राणा, लखपत, गड़ोली, तो पूरे इलाके में घूमा और सारी जानकारी किसानों से, वैज्ञानिकों से लेकर आया। और वहाँ मुंद्रा रिसर्च सेंटर में वैज्ञानिक थे मुरलीधरन, उन्होंने सारी बात बताई। इसमें पीएच जो है भूमि का नौ पीएच तक जहाँ खेती नहीं होती आठ पॉइंट सात से ऊपर ये हो जाता है, मीठा हो जाता है और पानी साढ़े पाँच हज़ार टी तक इसको सूट करता है और साढ़े पाँच हज़ार टी डी एस तक पानी सूट करता है, ये उन्होंने जानकारी बताई। तो मैं, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा और मैंने बीजू पेड़ शुरू में आकर लगाए और उधर से फाइल भी लगवा, लगा दी जो 2011 में मैं टिश्यू कल्चर के पौधे, फिर मैं दो हज़ार दस, ग्यारह से लेकर 2014 तक कुल यहाँ 1360 पेड़ मैंने लगाए, जो आज दो लाख रुपया प्रति बीघा, आठ लाख रुपया प्रति हेक्टेयर का मुझे मिल रहा है। जो पूरे ज़िंदगी, पूरी ज़िंदगी ये जब अठारह घंटे काम करने पर सिर्फ रोटी मिलती थी, आज खुशहाली ज़िंदगी जी रहे हैं, अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं। जहाँ तक रेत का सवाल है, टिब्बों का सवाल है, बहुत बड़ा टिब्बा यहाँ रास्ता नहीं है। फोर बाई फोर गाड़ी पिकअप घर की है, अगर सिविल गाड़ी हो, कार हो, वो नहीं आती है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आती हैं। कलेक्टर जो गंगानगर जो भी आता है, दो कलेक्टर यहाँ आए, श्री पी सी किशन, श्री ज्ञानाराम जी वो आए, मेरा हौसला अफजाई की। और डीआईजी आगरा मिलिट्री कैंप उनके वो डीआईजी थे वो आए, चीफ इंजीनियर ये थर्मल प्लांट ये आए, भारत सरकार के संयुक्त सचिव श्री सुभाष जी झाझड़िया यहाँ आए, मेरा हौसला बढ़ाया। और बड़े बड़े अधिकारी हमेशा सालाना हज़ारों लोग पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, मथुरा, आगरा, राजस्थान। और जहाँ तक ट्रेनिंग का सवाल है, यहाँ ट्रेनिंग सेंटर चलाता हूँ मैं 2014 से, तो यहाँ किसान ट्रेनिंग लेने के लिए भी आते हैं। गुजरात से जो है कच्छ भुज का इलाका जो हज़ारों सालों से खजूर लगा रहे हैं, यहाँ ड्रायर लगा हुआ है, इलेक्ट्रिक ड्रायर है, हम खारक बनाते हैं जो साल भर ख़राब नहीं होती है, उसके लिए यहाँ गुजरात से किसान आ रहे हैं। मध्य प्रदेश, हैदराबाद, बंगाल से किसान मुझे टेलीफोन पर बने हुए हैं, वो टेलीफोन करें हम आ रहे हैं। पूरा आधा देश, लगभग पूरा देश यहाँ आने को आतुर है।
तो जैसे एक चीज़ है कि यहाँ पानी बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल कम मात्रा में पानी है, तो आप इसमें पिलाई किस तरीके से करते हो?
पिलाई वाला पानी भूमि के अंदर बहुत है। यहाँ झीलें भरी हुई है उत्तर के अंदर गग्गर नदी की, यहाँ पानी आधा फुट सालाना बढ़ रहा है। भूमि में पानी की कोई कमी नहीं है, लेकिन पानी मीठा नहीं है। यहाँ चार हज़ार तीन हज़ार से लेकर पाँच हज़ार टी पानी है। इसके लिए साढ़े पाँच हज़ार तक बिल्कुल उचित है। पानी की कोई कमी नहीं है यहाँ। हाँ रास्ते नहीं है, सड़क नहीं है, गांव में सड़क है, यहाँ चार किलोमीटर तीन किलोमीटर तक कोई सड़क नहीं है, रेत ही रेत है, रेत का समुद्र है, मरुभूमि है। इसके लिए मरुभूमि चाहिए, पक्की ज़मीन में ये नहीं होता है। इसके लिए उपयुक्त जगह है जो आप ये जहाँ जहाँ संसार में मरुभूमि है वहाँ वहाँ ये ज़्यादा मात्रा में हो रहा है। अपने पश्चिम में Pakistan, Iran, Iraq, Saudi Arab, Yemen, Oman, Israel, Syria, Sudan, मिस्र, मोरक्को, ट्यूनीशिया, स्पेन का दक्षिणी भूभाग और संयुक्त राज्य अमेरिका का कैलिफोर्निया स्टेट, दक्षिण में दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणी अमेरिका का अटकामा मरुस्थल, दक्षिणी अफ्रीका का कालाहारी मरुस्थल, ऑस्ट्रेलिया का विक्टोरिया मरुस्थल में बहुतायत में होता है। भारत जो है तीन लाख टन यानी तीस लाख क्विंटल खजूर आयात करता है। अगर सरकार इस पर सहायता देवे, अनुदान देवे बीज पर और इलेक्ट्रिक ड्राइव पर और इस पर पैकिंग हाउस पर, तो ये खजूर पट्टी हो सकती है और इसके बहुत फ़ायदे हैं। पर्यावरण शुद्ध होगा, ये प्रदूषण नहीं होगा, मरु विस्तार रुकेगा, किसानों की आय बढ़ेगी और सरकार को विदेशी मुद्रा बचेगी। हम आयात बंद कर सकते हैं अगर सरकार हमें सहायता दे। और यहाँ जो मेले लगते हैं, सरकार मेले लगवाती है, यहाँ मैं निःशुल्क पूरी जानकारी देता हूँ पूरे भारत के कोई भी किसान हो और खाने पीने चाय पीने पानी का निःशुल्क उसका इंतजाम करते हैं। इसके अंदर पानी की जहाँ तक सवाल है, पानी इसमें तीन साल तक पहले पहले महीने पहले शुरू के दिनों में पाँच से दस लीटर और रोज़ाना चाहिए पैंतालीस डिग्री तापमान पर, और चालीस डिग्री होता है एक दिन छोड़ करके सर्दियों में सात दिन, पहले पाँच दस लीटर, फिर बीस से तीस लीटर, तीसरे साल पचास लीटर। और फलित पौधे को एक मई से तीस जून तक साठ दिन तक रोज़ाना पानी की ज़रूरत होती है, सौ से लीटर, सौ से लेकर दो सौ लीटर तक, जिससे वो मीठा होता है, इसमें ग्लूकोज की मात्रा पूरी आती है। और पहले ये जुलाई अगस्त में इसमें पानी की कोई खास ज़रूरत नहीं होती है, वर्षा होने पर दस दिन ही पानी की ज़रूरत नहीं होती है। और जैसे ही फल पौधा पकते हैं पानी आधा हो जाता है पकते हैं, इसको सिर्फ साठ दिन पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है।
तो अभी आपने कितने हेक्टेयर में पूरा बगीचा लगा रखा है?
मेरे मेरे यहाँ ये छः हेक्टेयर में, सात हेक्टेयर में लगा हुआ है अब, और एक ये अपने एक हेक्टेयर का और पौधे मुझे मिले, आठ हेक्टेयर का कुल बगीचा है।
तो बगीचा लगा तो जैसे एक हेक्टेयर में अगर हम बगीचा लगाएं तो इसमें एक हेक्टेयर में कितने पौधे लगते हैं?
एक हेक्टेयर के अंदर एक सौ छप्पन पेड़ लगते हैं और आठ बाई आठ मीटर, आठ गुणा आठ बाई आठ मीटर पर एक लगता है।
एक पौधा लगता है।
एक हेक्टेयर में एक सौ छप्पन पेड़ लगते हैं।
तो इसका जो एक पौधा लगता है उसकी एक पौधे की कीमत कितनी होती है?
इसकी एक पौधे की कीमत अगर बिना अनुदान चार हज़ार रुपये का पड़ता है, सैंतीस सौ पचास रुपये कंपनी जोधपुर दे रही है। लेकिन सरकार अनुदान अभी ये दो हज़ार चौदह में बंद किया था, यहाँ गंगानगर हनुमानगढ़ में नहीं दिया है, लेकिन ये चूरू झुंझुनू बीकानेर में पिछले दिनों इन्होंने दिए है, सत्तर से पचहत्तर परसेंट अनुदान पर दिए है कई जिलों के अंदर, लेकिन हमारे यहाँ पिछले सात साल से कोई अनुदान नहीं है।
तो जैसे आपने 2009 में लगभग ये बगीचा लगाया है तो उसके बाद कितने दिनों बाद इसमें आपका जो फ़र्स्ट प्रोडक्शन है वो?
तीन साल बाद में बड़ी किस्म दस से पंद्रह किलो दे देती है और सात साल बाद में दो लाख रुपए यानी दो को सत्तर साठ साठ से सत्तर कुंटल हो जाता है। और दस साल का पेड़ होने पर बड़ी किस्म जो है वो अस्सी से सौ कुंटल बिका यानी तीन सौ से चार सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर हो सकता है, होता है, हो रहा है। लेकिन जो दूसरी किस्म है वो पचास से साठ कुंटल प्रति बीघा यानी दो सौ से ढाई सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर होगा दस साल का पेड़ होने पर। और ये फ्रूट के अंदर जो है खुनेजी और बरी चलती है। बाकी ये दूसरी किस्में हैं उनका खारक, छुआरा और पिंड खजूर होता है, उसके लिए ड्रायर लगाना ज़रूरी होता है। इलेक्ट्रिक ड्रायर जो जो पाँच लाख रुपए का पड़ता है और मकान बिल्डिंग में या दस लाख का पड़ता है पूरा यूनिट, जो आम किसान के बस का रोग नहीं है, बिना सहायता ये नहीं लग सकता है, जो यहाँ दो ड्रायर लगे हुए हैं। और यहाँ पर पंजाब, हरियाणा, पूरा राजस्थान के लोग किराया दे करके खारक बनवाते हैं, जिसमें बीस से पच्चीस रुपये प्रति किलो का खर्चा आता है। और हम किराया लेकर खारक बनाते हैं और साल भर खराब नहीं होती है। और आने वाले को हम निःशुल्क खिलाते हैं प्रत्येक किसान को जो हमारे पास ट्रेनिंग के लिए आता है।
तो उसके बाद जैसे आप यहाँ तैयार जैसे आपका प्रोडक्शन निकलता है तो आपका इसका बाज़ार कहाँ रहता है?
बाजार कहीं बेच सकते हो, मेरठ, आगरा, मथुरा, दिल्ली से टेलीफोन आ रहे हैं व्यापारियों के, लेकिन हमारे पास माल नहीं है। मेरा माल खेत में ही गाड़ियां पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, भटिंडा, दिल्ली, नोएडा गाड़ियां यहीं आती है, यहीं ले जाते हैं। और सूरतगढ़, गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, सीकर, झुंझुनू हम बसों में भेज देते हैं, यहीं बिक जाता है। हमारा कहीं भी ले जाने की आवश्यकता नहीं है खजूर खारक की। और जो ये ये फ्रूट जो है हमारा गाड़ियाँ यहीं आकर ले जाती है। अब की बार ये जो है बंगाल, कर्नाटका, पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश, कर्नाटका, केरल ऐसी गाड़ियाँ यहाँ से गई। हमारा बगीचे का माल पचास रुपये खेत में से, बगीचे में से ले गए और खुदरा के अंदर सत्तर से सौ रुपये प्रति किलो बिकता है।
दिखता है। तो जैसे अगर कोई किसान इसकी खेती करना चाहे अगर इस इलाका में तो उसे क्या सावधानियाँ रखनी होती है या फिर आपने जब इसकी खेती शुरुआत करी थी तो आपको क्या सावधान मतलब आपको जानकारी नहीं थी जिससे कि आपको नुकसान हुआ उस तरीके का कुछ थोड़ा सा?
मेरे को नुकसान जानकारी मैं गुजरात से वैज्ञानिकों से सारी इकट्ठी करके लाया था, लेकिन धीरे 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 नुकसान मैंने कोई नुकसान नहीं उठाया। मैं चौबीस घंटे ड्यूटी बारह साल कहीं नहीं गया, कोई नुकसान नहीं आया। धीरे धीरे इसके साथ में चलता रहा। और मैं अरब कंट्री से मेरा भूगोल का मैं पिछले साठ साल से अध्ययन कर रहा था, इकहत्तर साल की मेरी उम्र है, मैंने कोई नुकसान नहीं उठाया। हाँ, कंपनी ने डुप्लीकेट पौधे दिए, उसका नुकसान हुआ, जिसके फल फूल नहीं आया, वो पौधे कंपनी ने दोबारा हमें दे दिए। तिहत्तर पौधे दो हज़ार सत्रह में दे दिए और इस साल में दो सौ पेड़ थे, वो भी कंपनी ने दोबारा हमें दे दिए। तो वो ठीक है, उसका पचास पचास परसेंट नुकसान हुआ, आधा आधा हमने समझौता कर लिया कंपनी के साथ में।
जी। तो उसके बाद में एक चीज़ जैसे हमने खजूर पे आपके फेसबुक पे भी देखा था कि इसमें परागकण जो है आपको हाथ से कराना होता है वो थोड़ी सी आप कहानी बताएँ।
हाँ, परागण प्रक्रिया इसमें हाथ से करने पर सस्ता पड़ता है, इसका भाव दस हज़ार रुपये के जी इसका पोलन का होता है। अगर आप फुहारे से करोगे तो उसका दूना खर्चा आता है, दस हज़ार की जगह बीस हज़ार का लगेगा। लेकिन हाथ वाला सबसे सस्ता, सबसे बढ़िया पड़ता है, सौ प्रतिशत हाथ वाला ही सही है जो हम लोग कर रहे हैं।
तो किसान भाइयों, उम्मीद है कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी खजूर की खेती के बारे में और वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही दूसरे किसान भाई तक इस वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलेंगे इसी प्रकार की एक और जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय जवान, जय किसान।
राम राम साहब, राम राम।